भारत देश है 130 करोड देशवासियों का, विभिन्न धर्मों के अनोखे संगम का, परंपराउं और रीते रिवाजूं का, टेक्नोलोजी के क्षेत्र में विश्व का उभरता केंद्र है भारत, दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है भारत. दुनिया की सबसे प्राचीन सभ्यताओं में से एक, भव्यसांस्कृतिक विरासत और विविदिताओं से संपन्द और विश्व की पाँचवी सबसे बड़ी अर्थ व्यवस्था की रूप में, जीट्वेंटी की प्रेजिडेंसी पाकर भारत को गर्व है. आज, जब हम सब एक नए युक में प्रवेश कर रही है, मानवता की हर चुनोती पर विजय पानी के लिए एक प्रतीक हम सब को प्रेरित कर रहा है. कमल, भारत का राष्ट्रिय पुष्प कमल दर्शाता है हमारी भव्य संस्कृते को, गौरवशाली इतिहास को. यही कमल है जीट्वेंटी भारत दो हजार तेईस के लोगो डिजाइन की प्रेरणा. इस डिजाइन में सम्मिलित के सर्या, सफेद, हरा और नीला रंग, भारत के राष्ट्रे ध्वच के रंग है. इस कमल की साथ पंखुडिया, साथ महा सागरों और जीट्वेंटी भारत दो हजार तेईस में भागली निवाले, साथ महा ध्वीपों के संगम को दर्शाती है. और इसकी पंखुडियों के बीच स्थापित प्रिथ्वी, दर्शाती है जीवन के प्रती भारत की प्रो प्लानेट विचारधारा और पूरे विश्व को अपना परिवार मानने की सोच को. इसी सोच का निशकर्ष है G20 भारत 2023 की थीम वसुधायव कुटुम्ब कम, एक प्रिथ्वी, एक कुटुम्ब, एक भविश्य. इस थीम का लक्षे है G20 का ध्यान साजहा प्रगिती की ओर केंद्रित करना और ये सुनिश्चित करना कि ये प्रगिती हमेशा प्रकृती के साथ हो. G20 भारत 2023 एक प्रिथ्वी, एक कुटुम्ब, एक भविश्य. प्रिथ्वी, एक को फ्रिथ्ब, एक भविश्य.